Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। साल का हर महीना अपने में कुछ न कुछ खास लिए होता है। उस महीने को छोड़कर जिसमें मेरा जन्म हुआ। आपका जन्मदिन कब है? क्या आपको अपने जन्मदिन का महीना पसंद है? हाँ, ये सब सवालों के जवाब तो ये कहानी में मिल ही जाएँगे, लेकिन आप सब बच्चों के लिए भी आज मेरा यही सवाल है, आपका जन्मदिन कब है और क्या आपको अपने जन्मदिन का महीना पसंद है? आपके जवाब मुझे ज़रूर Email करके लिख भेजिएगा। और हमारा email आईडी contact.booksthatspeak@gmail.com। तो सुनते हैं आज की कहानी, साल और उसके महीने। Original story a very busy year by Pratham Books. कहानी लिखी है Shabnam Minwalla, चित्रांकन Upasana Mehndiratta, हिंदी में अनुवाद M. A. Sameer, कहानी का वाचन Asawari Doshi.
बार बार दिन ये आए, बार बार दिल।
मुझे अपना जन्मदिन पसंद नहीं, मुझे वो दिन पसंद नहीं, मुझे वो महीना पसंद नहीं। सभी महीने खास होते हैं, बस मेरे जन्मदिन वाले महीने को छोड़कर। जनवरी का महीना एक नई नोटबुक की तरह रोमांचक होता है। ये महीना ऊर्जा से भरा और उजला उजला सा अनुभव कराता है। ये साल का पहला महीना है। February, अ, बाद में, बाद में, हाँ हाँ बाद में, हम्म। मार्च का महीना क्रेयॉन्स के डिब्बे की तरह खुशियों से भरा होता है। वसंत के दिनों में पीपल के पेड़ पर गुलाबी पत्ते लगते हैं, गुलमोहर के पेड़ पर नारंगी फूल और इक्सोरा के पौधों पर लाल फुंदकी। अप्रैल का महीना झूले की तरह अस्त व्यस्त होता है। इस महीने में स्कूल की परीक्षा और पसीने से लथपथ दिन होते हैं, लेकिन रसीले सुनहरे हापुस आम भी होते हैं। मई महीना पीली तितली की तरह खुशनुमा होता है। गर्मियों की छुट्टियाँ आलस भरी और लंबी होती है। चचेरे बहन भाइयों से मिलना जुलना होता है और क्रिकेट मैच खेलने को मिलता है। रेल से घूमना फिरना होता है और चुभन भरी गर्मी भी, हाय हाय। जून किसी रहस्यमयी किताब की तरह दुविधा से भरा होता है। स्कूल खुलने पर क्या होगा? क्या मेरी सबसे अच्छी दोस्त रेनू उससे कक्षा में मुलाकात होगी? क्या कंजूस मेनन मैडम मेरी क्लास टीचर होगी?
जुलाई का महीना किसी फिल्मी धूम धड़ाके की तरह होता है। मानसून आ धमकता है, हवा ज़ोर ज़ोर से बहने लगती है, बादल गरजने और गड़गड़ाने लगते हैं। मेरा छाता उड़ने लगता है, अरे रुक! फिर मम्मी मुझे डांटती है और मैं उदास हो जाता हूँ। अगस्त महीना जनगण मन की तरह प्रेरणादायी होता है। हम स्वतंत्रता दिवस की याद में जुलूस निकालते हैं। हम झंडे को हरे, नारंगी और सफ़ेद रंग में रंगते हैं। सितंबर किसी संगीत कार्यक्रम की तरह व्यस्त होता है। शिक्षक दिवस हमारा पसंदीदा दिन होता है। रेनू और मैं दोनों मिलकर गाना गाते हैं। हम कार्ड बनाते हैं, गुलाब जामुन बनाते हैं और ये सब मेनन मैडम के लिए। अब हम उनसे प्यार करते हैं। अक्टूबर का महीना रानी के मुकुट की तरह चमकदार होता है। दिवाली दियो, चमकदार बालियों, जूतियों और रंगोली वाली और उत्साह से भरी होती है। इस अवसर पर मैं बहुत सारे लड्डू खाता हूँ। नवंबर का महीना मेरे गुलाबी स्वेटर की तरह आरामदायक होता है। धीरे धीरे सर्दी का मौसम आ जाता है। दिन छोटे हो जाते हैं, रातें ठंडी होने लगती है। दिसंबर का महीना रेफ्रिजरेटर की तरह ठंडा होता है। मेरी कपकपी छूटनी शुरू हो जाती है। यहाँ तक कि स्कूल के दिन भी छुट्टियों जैसे लगने लगते हैं। ये साल का आखिरी महीना होता है और एक नए साल का इंतज़ार होने लगता है। देखो, साल के सारे महीने खास होते हैं, सिर्फ़ February को छोड़कर। हम्म February का महीना उबाऊ और अस्त व्यस्त होता है। अन्य महीनों में तीस या इकतीस दिन होते हैं। February में सिर्फ़ अट्ठाईस दिन होते हैं। फिर हर चार साल में इसमें एक अतिरिक्त दिन जुड़ जाता है। उनतीस February. मेरा जन्म उनतीस February को हुआ था और मेरा जन्मदिन हर चार साल में एक बार आता है। मैं बहुत दुखी हूँ। क्या आप भी दुखी ना होते? मैं भी आपकी तरह हर साल जश्न मनाना चाहता हूँ। हम्म। मुझे आप सब बच्चों से Email पर सवालों के जवाब का इंतज़ार रहेगा। तो और ऐसी बहुत सारी कहानियाँ सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा। YouTube पर और अलग अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, धन्यवाद।